नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही फ़ेमस अनुपमा का किरदार करने वाली Actress Rupali Ganguly के जीवन के बारे में, जिसमें आज हम लोग जानेंगे इनके फैमिली, एजुकेशन, करियर और पर्सनल जीवन के बारे में भी। तो चलिए शुरू करते हैं। रूपाली का जन्म 5 अप्रैल 1977 को मुंबई में एक बंगाल बंगाली परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम अनिल गांगुली है, जो डायरेक्टर और स्क्रीन राइटर थे। इनका भाई विजय गांगुली पेशे से कोरियोग्राफर है। रूपाली ने होटल मैनेजमेंट की पढ़ाई करी और इसके बाद ये थिएटर की तरफ़ रुख की, क्योंकि इनका फैमिली बैकग्राउंड था और इनकी रुचि एक्टिंग रुचि एक्टिंग की तरफ़ थी। अब बात करें रूपाली की करियर की तो इन्होंने सात साल की उम्र में साल 1985 में अपने पिता के फ़िल्म साहेब से अपना डेब्यू किया। इसके बाद इनका टेलीविज़न डेब्यू हुआ साल 2000 में सीरियल सुकन्या से। इसके बाद इन्होंने सीरियल संजीवनी में साल 2003 से लेकर 2005 तक डॉक्टर सिमरन चोपड़ा का किरदार निभाया और इस किरदार से इनको काफ़ी रिकग्निशन भी मिला। इसके बाद ये नज़र आई सारा भाई वर्सेस सारा भाई में मोनिशा का किरदार करते हुए। इस सीरियल के लिए इनको काफ़ी तारीफ़ मिली और सराहनाएँ भी मिली। इसके बाद इन्होंने बिग बॉस के सीज़न वन में भी पार्टिसिपेट किया। फिर इन्होंने बहुत सारे सक्सेसफुल सीरियल में भी काम किया, जैसे एक पत्ती उम्मीद और फिर साल 2011 से लेकर 2013 तक सोनी चैनल पर सीरियल परवरिश कुछ खट्टी कुछ मीठी में पिंकी खन्ना के किरदार में नज़र आई। इस सीरियल के बाद ये सात सालों तक एक्टिंग करियर से दूर रही। फिर सात साल बाद इन्होंने सीरियल अनुपमा से अपना कमबैक किया, जो कि बहुत ही जोरदार था। अनुपमा सीरियल से रूपाली की मिटी हुई पहचान भी वापस आई और साथ ही साथ इस सीरियल ने इनको एक अलग ऊंचाई तक पहुंचा दिया। ये सीरियल इनके करियर का माइलस्टोन साबित हुआ और ये घर घर में अनुपमा के नाम से जाने जाने लगी। अभी भी ये सीरियल ऑन एयर है। अब बात करें सीरियल के अलावा तो रूपाली ने बहुत सारे प्लेस में भी काम कर रखे हैं, जैसे ओए की गर्ल है, सेल्फी, पत्ते खुल गए और इन्होंने खतरों के खिलाड़ी में भी पार्टिसिपेट किया है। ये तो रही इनके करियर की जानकारी। अब बात करें इनके पर्सनल लाइफ की तो इन्होंने साल 2013 में बिजनेसमैन अश्विन के वर्मा से शादी करी और शादी से इनको एक बेटा है। ये तो रही रूपाली के जीवन की कहानी। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं नए वीडियो में नए कहानी के साथ। तब तक इजाज़त दीजिए। Thank you.